मुंताथ ब्लॉगर के साथ नया दिन नहीं सुभा सफर विध हम सफर आज हम अकेले ही जा रहे हैं लेकिन ये डायलोग मुझे कंपरसली बोलना पड़ता है नहीं तो मेरे हस्बड नाराज होते हैं तो स्पेशली आज हम जा रहे हैं कुरान खानी में तो मैं रड़ी हो चुकी हूँ और बस गाड़ी का वेट कर रहे हूँ कब गाड़ी आएगी और हम निकलेंगे तो चलो आज आज आपको दिखाएंगे अपना सफर पहाड़ों में किस तरह होता है सारा फंक्शन आज पुर मेरी गाड़ी आचुके फाइनली तो मैं नीचे उतर रहे हूँ वहाँ पता ने कि ठंड होगी एक तो लेट हो चुके हैं अभी घर से तीन बच चुके हैं तो पता नहीं हमें तो रात ही पड़ जाएगी पहुंचते पहुंचते देखिए हमारी गाड़ी आचुके हम कि भूख लगी हुई थी हमने का कुछ खा पी लेते फिर निकलते हैं आज हम आए हुए थे हैं कुरान कानी में देखो सबी बैठे हुए हैं बहुत ही मज़े कर रहे हैं हमें देखो आग भी शेकरें आग जलाए हुई बहुत ही मजा रहा है और अभी हम सुबह निकलेंगे देखिए तो अब हम सोने लगेगा सोने के बाद हम सुबह निकलेंगे यहां से घर के लिए तो आपको बताएंगे फिर गहर का साफार यहां से निकल प्ड़े रेगत दब तक हम दिकार हिए हमारी प्तो है इतिक इस का फंक्शन था यह देखो बच्चे सोने की तेयारी कर तो फाइनली मेरा ट्रिप खतम हुआ तो मैं अभी गुरान गान के ट्रिप से जा रही हूं घर तो फाइनली आज मैं दूसरे दिन पहुंच गी अपने घर और घर पर आद्टे में धके हुए थी, मुझे बहुत सदा भूख लगी थी क्योंकि मैं सुबह सुबह शुपर निकले तो लड़ो ने मिले बनाई देखो दूड और फैनिया और मैं खा रहे थो दूड और फैनिया तो चलो मीरे हस्बन ने में ले तनra क्येरिंग की बहुत अच्छे से बैए हमेशा की लिए ऐसी करते हैं चलो मैं ये खा ले ती हूँ चलो मिलते हैं नेक्स ब्लोग में तब तक के लिए आपका मेरे साथ बनने के लिए बहुत बहुत धन्यावाद तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब करना ना पुलिए पेचलों मिलते हैं आगे की ब्लॉग में